आप लाग लगवग आता है क्योंकि उसकी पाइप लाइन ड्रेप फिर वो उसकी जो निपल्स सारा तो खैर कुल मला के आपको तो लगवग जी एस्टी के बराबर ही देना पड़ा ना बाकी सब सरकार से मिला क्या बोया हुआ है वाँ फसल क्या बोई होई है जीरी भी अब माइक्रोगेशन से होने लग गई है इसका एक बहुत बड़ा एक पर्मान मिल गया है यह वरना तो लोग कहते हैं जीरी को तो जब तक पानी में डुबो के ना रखो और तब तक तो वह होती नहीं है बहुत होगा सब्सक्राइब बचेगा बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा चलिए बैठिये और पीछे को ने कितने एकड़ में अपने एक ही कर रहे हैं अभी पाइलिट कर रहे हैं तो क्या लगता अगले साल आपका मन करेगा के भी एक की वज़ाया और चार एकड़ पांच एकड़ करूं इसी वार सोच रहे हैं बहुत अच्छा है इसलिए इस अच्छा जीरी के इलावा और तो भी फसल कोई नहीं वहीं होगी जीरी और कनक कनक भी है उसमें भी माइक्रो विशन भुए है से चारिक की है चली बहुत अच्छा बहुत बढ़ी है बैठी धन्यवाद दोनों कि सानों का और निश्य रूप से बढ़े खुले मंझ से मानिने मुख्य मंतरी महदे बात कर रहे हैं अब आभासी मंझ के मादम से अंबाला से हमारे परगतिसील किसान जुड़े हुए करिपया टेक्निकल टीम से निवेदन उन्हें जोड़ें अंबाला से बलबीर जी आपको आवाज सुनाई दे रही है मानिने मुख्य मंतरी महदे आप से सीधा बात कर रहे हैं नमस्कार मुख्य मंतरी साब जी आप माइक्रोगेशन पर खेती कर रहे हैं कितने स्क्राइशन की टीम 2019 में मेरे पास आई तो तुछी गाइड दिया था किसे आपको तो मैंने वो इकड़ गन्य में अपना लगाया था इस वी कि मेरी गन्य के लिए था अभी भी हम दान के खेत में बैठे हैं जहां पर यह लगाई हुई है दान में ग्रिम लगाई हुई है यह जैनिरीगेशन है जैनिरीगेशन ने दूर तक पहुँंच गया मैं इस्राइल गया था तो वहां भी मुझे जैनिरीगेशन मलें मिल गये है अच्छा ये बताईए जब आपने गन्ना बोया है और उसमें से सचाई की है तो वह गन्ना पहले के पैक्षा कम हुआ के जदा हुआ है ज्यादा ही मिली है बहुत बड़ी है लोग तो यह कहते हैं कि मात्रा कम हो जाएगी कम पूपज होगी आप कहतें दस प्रश्च जदा हुई है बहुत इच्छी बात है पानी जो आप लेते हैं पानी जो लेते हैं यह टूबल का पानी है या नहर का पानी है जिससे माइक्रोजिशन से आप सिचाई करते हैं थी नहिं लगती होगे वह है नहर हमारे पास नहिं लगती है ठीक है तो यह नहर से भी हो सकता है और टूबल से भी हो सकता है और सब्दाव चालिए और कहां से जुड़े हैं लोग दन्यवाद दन्यवाद हमारे दूसरे किसान जो जुड़े हुए हैं उनसे भी मानने मुख्य मुंतरी मोदे सीधी बात करना चाह रहे हैं पैसे टेकनिकल टीम से निवेदन वो कहां से अमबाले से कर दूसरे किस इस्तान से यमणा नगर से जुड़े हुए हैं तो यम ना गर से हैं जोड़ो भई यम ना जोड़ो हक्श हशार जोड़ो कहीं न कहीं तो जोड़ो आखांएं अबसुना हम siya आवाद सुनाई दे रहे हैं आपको मान्येयं मुक्ख्यमंत्र और मांन यम्के मंत्र महदे सीधे आपसे जोड़ रहे हैं आज यह लिए किनशकार इस मोलिए separate कि यह अधिना नकर कहां से बोल रहे हैं कि और नट कुण से नट कुण सब्सक्राइब रादोर ब्लोग में जगोडी कि अब बोलिए इरिगेशन आप कैसे माइक्रोगेशन कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं कि कितने कितने एकड में आपने कितनी एकड में सिचाई की है कि 21 एकड में माइक्रोगेशन कर रहे हैं कि आपका तो अनुबह बहुत बढ़िया होगा फिर आप कम से कर रहे हैं माइक्रोगेशन बताइए आठ महीने से तो इससे पहले खुली सिचाई करते थे तो ट्यूवल से करते हैं कि नहर के पाणी से अब ट्यूवल से करते हैं कि पहले कितने घंटे ट्यूवल चलाना पड़ता था जब माइक्रोगेशन नहीं था और अब माइक्रोगेशन में कितने घंटे चलाना पड़ता है बताओ हफते में पहले एक एकड में एक दिन में आठ गंटे में एक एकड पहले करते थे और अब हो अब एक गंटे में एक एकड अब एक गंटे में पांच एकड लोग कितना पानी की बचत और बिजली की बचत ये ठीक है कि किसानों को बिजली का पैसा तो नहीं देना पड़ता लेकिन सरकार के उपर तो वजन पड़ता है ना एक टुवल का लगबख एक लाख रुपया साल का सबसिडी लगती है यानि जो दिनी पड़ती हमको और अगर ये उसका चाली सो आइसा कर र कि पानी जाल के इस पानी की वचत और ओर यो नीचे सप्च्णाल हर बाद एक पाइप डालना पड़ता था अब बूस के अब यह ज़िए अब नहीं दालना पड़ता हो क्योंकि के लगबख एक मिट्र पानी हर साल नीचे चला जाता है तो तीन साल साल में तीन मिट्र यहने बीस फुट चला गया कि इस नहीं दस फुट चला गया तो दस फुट का पाइप हर तीन साल में नीचा जाला पड़ता है कि बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा चलिए आगे बड़ो धन्यवाद कि धन्यवाद दूसरी अगर किसान लाइन पर है निवेदन अंबाला से अवाद सुनाई दे रही है माने मुख्यमंत्र जी सीधे आपसे जुड़े हुए हैं लक्विंदर जी कि बोलिये लक्विंद अच्छी योजना जिसका किसानों के उपर कोई भोज नहीं दल रहा और सरकार पूरी सहायता दे रही है और ये जो योजना है पानी बिचाने की इसके लिए बहुत तहदिल से मैं आपका धन्यवाद करता हूं माने मुख्यमंत्र जी इस पानी बचाने का लाव इसका लाव किसको होगा पानी बचाने का आपको होगा क्या अगली आने वाली संतान को भी होगा मेरे बच्चों को पानी मिल सकेगा जी वरना वो आने वाले टाइम में पानी नहीं मिलेगा यानि अमपने कोई नहीं अपने बच्चों को भी फादा कर रहे हैं अभी से हम हाँ जी हाँ जी हाँ जी और आपने अमरिस्ट्रोवर के नाम से जो योजना चलाई है वो भी इसके साथ जोड़के जो काड़ा की टीम है वो खेप में तलाब का पानी भी हमारे लेके आ रही है मानने मुख्यमंत्री जी तो तलाब के पानी से भी आप तलाब के पानी से भी इरिगेशन कर पाएंगे यह एक ऐसा यूनीक आइडिया है मानने मुख्यमंत्री जी जो आपने किसी फाइदे के लिए नहीं बलकि हमारी पुस्तों को बचाने के लिए एक सुरू की है मानने मुख्यमंत्री जी बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, कहां कौन सा गाओं है आपका? समानी गाओं है मानी है मुख्या मंतरी जी. समानी अमबला में? हाँ जी हाँ जी अने कुशित्र में सर, जब भी आप दर्शन देंगे, एक घर के कोने में मैंने एक 10 फिट का पाइप लगाया है, सर, सारा पाणी वहां इकठा होता है, और खेट के अंदर वो पाइप ले जाके छोड़ दिया है, जी वो सिता खेट किसी चाई के काम अगता है, बारीज का परूद। खेत में और क्या क्या बोया हुआ धान बोया है और भी कुछ बोया है धान के इलावा जी गन्हा भी है पिछे देख पा रहे है आप तिल का भी मैं प्रियोग कर रहा हूँ ज्यादा नहीं किया पिछले दो-तीन साल से मैं दो कनाल पे तील भी बोटता हूं सर उसके अंदर पानी की आवशिक्ता बहुत कम है पर साथ का ही पानी उसके अंदर यूज होता है सर और तील एक अच्छी फसल है और हमें बढ़िया तेल भी मिस्ता है सर उसके जी बहुत बढ़िया बहुत अच्छा बहुत बढ़िया आपको और आप पीछे देखेंगे ये पोदे भी लगाए हुए है सर मैंने ये आगपास पचास पोदे रोकित कर चुका हूँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया धन्यवाद Sum ऑप बहुत अच्छा कारिये करने हैं जुर्ण का New मैंने इस में सब्सक्राइब हैं निशीत रूप से कि जोड़कों के उद्गाटन हो रहे हैं देग्सिंग आजए किसान कह रहा है कि मुंख्य मुख्य मंतरी जी आपने हमारे बच्चे के लिए पानी बचा दिया है। बहुत बड़ी बात है दिवी और सज्ञेशंगों जोर्दर तालियों के साथ इस बात से अभिनेंदन करें माने मुख्य मंतरी महदे का। आज की सर्वोस्ठी में मंच पर्विराजमान हमारे हर्याना विधान सभा के मानी अध्यक्ष श्री ग्यांचन गुप्ता जी हर्याना सरकार में मेरे साथ थी मंत्री श्री जेपी दलाल जी जो स्वयम क्रिशी विभाग और किसान कल्यान विभाग के मंत्री है इस खेतर के हमारे मानी सांसद श्री रतलाल कटारिया जी हर्याना वाटर हर्याना वाटर थोर्टी की हमारी चेर्मेन आधनिय बन केशनी आनंदा रोडा जी सिचावी वाग के ACS श्री देवंदर सिंग जी मिकाड़ा के प्रशाशक डॉक्टर सत्वीर काध्यान जी मंचासीन और सामने सभागार में बैठे हुए सभी अन्य अधिकारी गर्ण सज्जन वरंद और मेरे किसान भाईयो बहनो आज का ये अवसर वास्तव में ही हमारे एक विशेश प्रकार की जो योजना एक दिशा किसान के लिए हमने पिछले समय से बनाई उसमे एक मील का पत्थर ये साबित होने जा रही है आज हम सुक्षम सिचाई इस परदर्शन के कारकम की ये शुरुवात कर रहे है कि अबल शुरुवात कर रहे हैं ऐसा नहीं बलके मैं तो ये कहूंगा कि पानी की हर बूंद को समेटने सहेजने और उसका एक उच्छतम उप्योग करने की आज हम शुरुवात कर रहे हैं कहते हैं जल ही जीवन है जल के बिना कुछ नहीं लेकिन एक लगातार चलती हुए जो प्रक्रिया है इस प्रक्रिया में हम देखते हैं कि जल जो है वो निरंतर एक प्रकार से उसका चाहे पानी से दोहन हो चाहे हमारे अन्ने स्रोथ हो जितना उप्योग हम कर रहे हैं उस में उस पानी की उप्लबता उतनी नहीं है तो आज तुमें कहूँगा के पानी की उप्लबता और उसका उप्योग इसकी ओपर विचार मर्स हैं हम करेंगे best management for water यह हमारा ठीम है पानी तो जितना है उतना है अब उस पानी को हम किसी प्रकार से बना नहीं सकते हैं लेकिन प्रबंदन अच्छा कर सकते हैं आज तकनीक का यूग है और इस तकनीक के यूग में तकनीक हमको सिचाई के जो नए आयाम उसमें जो सूक्षम सिचाई है उसका तरीका बता रहे हैं तो इस तक्रीक का उप्योग करते हुए पानी कम से कम उप्योग करके और उसकी उप्योग विताब कैसे जदा जदा बढ़ाएं उसके लिए ये बहुत महत्पुन है तो कि मैं तरह हम जानते हैं कि पानी जो है इसका जो महत्पुन सबसे पहला उप्योग है वो है पीने का पानी पीने के पानी के बाद सिचाई का जो काम है वो पानी स्यम करते है अन्य उप्योगों में भी आता है लेकिन दो ये इतने महत्पुन उप्योग है कि जिसके बिना हम आगे बढ़ नहीं सकते हैं अब पीने का पानी बले ही जितना पानी उसकी उतनी मातरा नहीं लगती उसमें कम मातरा लगती है अधिक मातरा तो सिचाई के पानी में लगती है और जब अधिक मातरा सिचाई में लगती है कल को पानी का अगर संकट आता तो बचाने की जब बात आएगी तो उसी हिसाब से जैसे उपयोग होता जिस मातरा में उसी हिसाब से ये बचा सकते हैं लेकिन जहां तक पीने का पानी है इसमें बचाने का सोची नहीं सकते बलके हमारे शरीर को पानी की उपयोगता ज्यादा होती है हमको तो डॉक्टरी भी के बार कहते हैं ज़्यादा ज़्यादा पानी पीओ प्रतीजन अगर हम दो लिटर पानी पीते हैं तो ढ़ाई लिटर पीने के लिए के लिए कहते हैं अगर हम पांच ग्लास पानी प्रदेंट पीते हैं तो उसमें से दो ग्लास कम करेंगे तो शरीर शरीर हो जाएगा शरीर अस्वस्त हो जाएगा अब रहेगा सिचाई की बात क्योंकि अधिकांश पानी जो हमारा 85% पानी जो सिचाई के उपयों में आता है बचाने की गुझाईश है तो सिचाई के पानी में गुझाईश है और के गुझाईश नहीं है अब नई विधी विधान जो आ गए है उसमें से लगता है कि पानी जो है इसकी सिचाई जो फलड इरिगेशन हम करते हैं फुलीस, यानि एक प्रकार से खेती के अंदर जब पानी का उपयोग करते हैं, तो उसका फसल को कोई बहुत उपयोग नहीं होता है, फसल को उपयोग के लिए ति उसकी जड़ों पानियों भी डाला जाएगा तो उस नाते से उसका उपयोग करके उसमें से बचा सकते हैं, त हिसी में से मिल सकता है ता कि हम पानी की अधिकांश मातरा इस में से कैसे हम बचा सकते है, मित्रोप Mick Bishop का एक दूसरा भी एक पक्ष हम को धान्फ करना पड़ेगा, कि हरियाणा का अगर हम विषय लेते हैं, हरियाणा में पानी की उपलबता, दूसरे प्रदेशों के नुसर उ परती हैं, जह्मो कश्मीर में भी न दिया है, उत्रकश्मी बीन दिया है, उत्राघंड और हिमाचल कोके पाईडी लाका है उनको इस परकार कितनी आऊचरता नही है, नहर में की तो हमारा नहरी पानी, कानी, उसकी में उतलप्ता हमारे पास बहुत कम है, और हमारा संकट निपतेंगे तब निपतेंगे एक राजनेती कोई कुछकारण बने हुए है सुप्रीम कोट हमारे साथ है सुप्रीम कोट ने निर्णे दे दिया है जब होगा होगा लेकिन तब तक हम हाथ पर आथ रखकर के बैठें नहीं रह सकते हमको अपना पानी जो है जितना उकब्द है उसका प्रबंदन ठीक करना पड़ेगा ताके हम अपने वरत्मान काम को ठीक से चला सकें इसलिए जो क्रिशी में यह जो मारा पानी काम आता है इस क्रिशी के पानी की जो सबसे बहत बेतर जो तकनीक है वो यह जो माइक्रोगेशन है यही है आज माइक्रोगेशन के यह जो प्रियोक के लिए हम लोगों ने इतना बड़ाई कारकम चलाया है कि इस सिचाई का जो परदर्शन 7500 सानों पर सुक्षम सिचाई का यह परदर्शन जिसका भी इनाग्रोशन किया है यही अपने आब एक रास्ता है फसले कोई भी हो उसमें चाहे क्योंकि सबसे ज़्यादा फसल पानी को जो पीती है वो है धान धान की सिचाई उसमें जो खुले में सिचाई करते हैं उसका यानि एक अनुमान जो लगाया जाता है कि धान जो है एक किलो चावल में तीन हजार लेटर पानी लगता है ऐसा वग्यानियों का मानना है सबका सोचना विचारना कई बार हम सुन चेके हैं बलके इसहार के हमारे एक प्रोफिसर प्रमेश यादव उन से मैं एक बार मिला खाना खा रहे थे चावल आगे मैंने का चावल भी ले लेते हैं उन्होंने चावल नहीं खाये मैंने पूछा कि आप चावल खाते नहीं है कि नहीं मैं नहीं खाता हूँ क्यों नहीं खाते हैं कारण क्या है कई बार स्वास्त के कारण से कई बार कोई मना करता है कि लगा इसलिए नहीं खाता हूँ कि एक किलो चावल ये अगर खाया जाया तो तीन हजार लीटर पानी अबरबाद हो जाता है अब एक व्यक्ति की सोच है उस नाते से विचारा आया कि धान की हमें भी उपज कम करनी चाहिए एक समय था जब हम ग्री दूंद इन चीजों को आगे बढ़ाया और उसके अंदर खास करके जो रसाइनिक खाद होते थे उनका जब हमने उप्योग किया तो उसका दुष्परिणाम क्या हुआ कि जहर के नाते से भी वो जो रसाइनिक खाद है वो उस अनके माध्यम से हमारे शरीर के अंदर जाने लगा यहीं नई नई विधाय हमको देखनी पड़ेंगी कि शरीर को खाद्यान ठीक मिले खाद्यान जितना आज हो गया है उतनी आज मारी आवशकता भी नहीं है तो हमने उसमें से विचार करके कि धान को कैसे कम किया जाया दो वर्ष पहले योजना बनाई दूए वर्षि है वो क्यवल मेरे लिए नहीं है बलके विरासत के नादी मुझे अगली पीडी को भी देके जाना है तो इसलिए धान की विजाई कम करो और मुझे खुशी है कि पहले साल में अठ्ञवे हजार एकड़ ये धान की विजाई कम होई इस बार का मारा टार्गेट है कि हम चाहत हैं कि जितना धान है दो लाख एकड हम उसमें से कम कर सकें ताके पानी की बचट उसमें से हो तुमित्रो इस धान की बात हो चाय गन्ने की बात हो मक्य की हो कपास हो फल सब्जियां सब में ही irrigation का परकार बदलना होगा ठीक है इसमें हमारे कुछ साधन लगेंगे साधन में हमने इता किया किया कि पानी से कीमती कोई चीज नहीं है पानी सबसे ज़्यदा कीमती है बाकी साब साधन उतने कीमती नहीं है उसको हम मुक्तान कर लेंगे लेकिन पानी कम हो गया तो उसकी कीमत नहीं अदा की जा सकती इसलिए आज तो हमको भले ना लगे आज हम सोचते हैं पानी फ्री में मिल रहा है पानी का जितना उप्योग कर लो कर लो लेकिन ये नहीं पता कि अगली पिछली जब आए कि उनको पानी नहीं मिलेगा तो कितनी कीमत चुकानी पड़ेगी इसका अनु नहीं है हमारी मैडम जो हमने वाटर थोर्टी बनाई है मैडम केशिना नुरुडा इनको कहा है कि सारे अध्यन करने के बाद हमको बताएं कि पानी का उप्योग कैसे कम किया जाए तो उसके लिए कुछ लोगों का ये भी कहना है कि पानी की ओपर फोड़े चार्जिस दिये जाए और बाद में जो पानी हम ट्रीट करते हैं उस ट्रीट किया वे पानी को रियूज करने का जो रास्ता वो खोलना चाहिए ताकि जो भोटेबल वाटर है नहर का पानी है कच्छा पानी है वो अगर महगा मिलेगा तो अपने आप बाकी उपयोग में चाहे खेती ह होगी चाहे उद्योग होगा चाहे अन्य ऐसे उपयोग जिसके अदर ठीटीट वाटर का उपयोग किया जा सकता उसका प्रशना नहीं को करना पड़ेगा और मुझे खुशी है इस बात की कि हमारे जो दोस्तों के लगबग ठीट्मेंट प्लांट यह अभी समय हर्याना में चल रहे हैं और उस ठीट्मेंट प्लांट का मोर दन 50% पानी हम रियूज कर रहे हैं, हिदायत तो यह है कि ठीट्मेंट पानी, टीटिट वाटर का भी एक बून डेयना उट नहीं होना चाहिए, उसका उपयोग सिचाई में करें, उसका उपयोग इंड्रिप्रिब करें, उ बुंद पानी की बचाई जाए, इस परकार से इसको लेना पड़ेगा परदार मंत्री जी ने भी एक हमको कलाइन बोलकर कहावान किया था पर ड्रोप मुर्ट और था एक एक बुंद को बचा करके हमको जो है पानी इसका वो लेना पड़ेगा क्योंकि हम जानते हैं बुंद का बड़ा महत्व है एक कहावत हमने सुनी होगी न कि बुंद बुंद से घहा भरता है और बुंद बुंद से ही सागह यानि बचाना एक एक बुंद है और हम सम्मिल करके पानी के बचत की और आगे बढ़ेंगे तो आने वाला एक संकट हमारा जो पानी का है उसको हम निश्य रूप से उसको उस संकट को टाल पाएंगे बहुत लोग तो यहां तक कहते हैं कि दो वर्डवार हुई है आगे आने वाले समय में अगर कभी कोई थर्ड वर्डवार होगी तो पानी के विशेपर होगी पानी का संकट इतना बढ़ा सकता है तो इसलिए हमारी सब की एक जिमवारी है चाहे वो कृशी है चाहे उद्योग है हमें अपने प्राकिर्टिक जल्सरोत इनको भी बचाना भी होगा और नए नए ऐसे जल्सरोत उनको एक पकास से चाहे ब्रिक्ष लगा करके चाहे बांद बना करके चाहे पानी को री चार्ज करके इन सारे विशों को भी हमको करना होगा आने वाला समय यह जो चुनोती है उस चुनोती को कैसे हम हल करें उसमें से आज का जो डिप रिगेशन का जो एक कारकम चलाया गया है इसके लिए मैं अपना जो सिचावी भाग है मिकाड़ा कास करके उनको बढ़ाई देता हूँ उनको बहुत बहुत शुकामना देता हूँ कि आने वाले समय में इसको और कैसे आगे बढ़ाएं सरकार की और से साधन की कोई कमी नहीं आने देंगे बजट जितना आफशक है इसकाम के लिए उतने बजट का हूँ प्योग करेंगे पानी एक प्रकार से अमूल ले है पानी की कोई कीमत ऐसी नहीं है जिसको हम चुका सके पानी बचाना है हम अगर उधान लेते हैं इसरायल खा इसरायल एक ऐसा प्रदेश है कि जो बहुत संगर्श करके अपने आपको आगे बढ़ा पाया है लेकिन रेगिस्तान है पानी नहीं है वहाँ तो हर काम हर जो उनकी खेती की एक एक फसल एक एक पौदा वो माइक्रो इरिगेशन से ही अपनी खेती सिचाई करते हैं खुली से चाई तो सपने भी कभी सोची नहीं है एक बार है कि इसरायल का जो ग्रुप है हमारे आगया वो इसार से सिर्सा जा रहे थे रास्ते में एक नहर वो तूटी भी कहीं तूट गई होगी किसी भी कारण से जब उसका पानी लगातार इतना बहरा था वो वहाँ रोख करके गाड़ी खड़े हो गए कि ऐसा पानी इतना पानी जो बहरा ये कहा जा रहा है कहां से आया उन्होंने कभी इस परकार से पानी बहतावा नहीं देखा था जो बहतावा पानी इस परकार का हो करते है हमारे हाँ तो हम लाल यानि बिलकुल जिसको कहने लालसा पानी की ऐसी है कि यह पानी हम कोशिश करें कि यहाँ से आपके यहाँ से ले जा करके मैं इसरायल में पानी का प्योग कर ले तो उस प्रकार के संकट वाले प्रदेश वो भी अपने आपको जीवित रखे हुए हैं वो भी प्रक्रति करना है बलके दुनिया में इसराइल जो है बहुत आगे बढ़ जो काया कुछ मामलों में तो ऐसे हम को भी चाहे छोटा प्रदेश हो बड़ा प्रदेश हो उनका हमको उनको अनुसरन करना चाहिए और पानी की सबचत के लिए आज जो ये एक प्रकास से जो योजना बनाई है इसके लिए मैं बहुत बहुत भी भाग को शुब कामना देता हूँ और आशा करता हूँ कि इस अपने टार्गेट में हम लोग सफलोंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बता हुआँ धन्यवाद मानेनी मुख्यमंतरि मोहदे निशित रूप से एक एक चीज के उपर परकास डाला और बताया कि किस परकार से पानी कितना कीमती है हमारे लिए और आने वाली पुस्तों के लिए हम कैसे पानी को बचा सकते हैं धन्यवाद, इसके बाद मैं नमद निवेदन कर रहा हूँ, समर्ति चिन के लिए ACS मोहदय, आज के हमारे मुख्य मेमान स्रीमान मनोहर लाल जी को समर्ति चिन देंगे, उनका अभिवंदन करेंगे, समर्ति चिन देकर ले आईए, देवी और सवजनों, जोरदर तालियों के स उसे भी साकार कर रहे हैं, और जनसंक्या के अक्षेतर में भले ही हरियाना छोटा हो, लेकिन विकास के अक्षेतर में जो नई-नई किर्टी मान स्थापित मुख्य मंत्री मोहदय के दिशा निर्देश में हो रहे हैं, वो कबिश्य को सुन रहे थे, तो पंशकुला दोरे प खास कारेकरम का शुभारम किया है, दीप जलाते हुए इस खास कारेकरम का शुभारम किया है, सुक्षम सिंचाई योजना से किसानों को लाभ मिल रहा है, तो ऐसा सीय मनहरलान ने कहा है, सीय मनहरलान ने इस खास कारेकरम का शुभारम किया, तो पिचातर सो प्रोदर्शन पार्योजराओं का शुभारम किया, SYL के भरो से नहीं रहे सकते, तो पाणि की हर एक बुंद कीमती है, तो c.m. अनौहर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी उमंग शुरान जुड़ गई है पंचकुला से उमंग इस खास कारें करम के बारे में क्या कुछ जानकारी आज जी बिल्कुल देखे मैं बताना चाहूंगी कि हरेना के मुक्षम मंत्रे पंचकुला पहुते हैं पंचकुला पहुते हैं उन्होंने जो सुच में लगुट रिचाई वाले किसान है उनको सौगार देते हुए आज जो ड्रिप एरिगेशन है यानि ड्रिप डेमस्टेशन है उसको लेकर उन्होंने फ्लैग शिप प्रोग्राम जो है उसे लांच किया है जिसके पाइस पर तो जो ड्रिप डेमस्टेशन है उनको लांच किया गया जी उमंग अगर बात की जाए तो फ्लैक्शिप कारिकरम का शुभारम किया गया है आज तो ऐसे में किसानों तक क्या-क्या जो सुविधाएं है वो पहुंचाई जाएंगी क्योंकि सीम मनहर लान ने खुद कहा कि बूं पानी की समस्याओं का सामना करना पड़ता है ति जो डिप डिप डिरीगेशन है यानि बूंद बूंद पानी जाएगा उसको काफी जो हलाव लाव शुक्षन कि सानी करने वाले किसाना को मिलेगा अगर बात की जाए तो इस खास कारेकरम को लेकर और क्या कुछ खा है सीम ने और क्या कुछ जानकारी आप दे पाएंगी अगर बात की जाए तो धान को कम करने के लिए के योजना बनाई है तो इसे कैसे देखा जाए इसे किस तोर पर देखा जाए जिसमें लगातार कई ऐसे अलग फचले हैं उसको लेकर उनके बीजों को लेकर सप्रेडी उसको लेकर जागुर्फ ताव्यान वर्क्शॉप आई जिसकी गई हैं ताकि कितान दूसरी जाए किसानी के फचलों की तरफ भी जान दें जिसे मुनापा जादा हो कम लाज़त में वीजी उमंग अगर बात की जाए तो अपने इस खास कारेकरम के दुरान उनने किसानों के लिए तमाम बाते साज़ा की हैं बहुत शुक्रिया है उमंग पूरी जानकारी देने के लिए तो सियम अनहरलाल को लगातार आप सुन रहे थे तो सियम अनहरलाल ने दीप प्रजवलित करते हुए इस खास कारेकरम का शुभारम किया है धान की उपच कम करने की जरूरत है